मौका था राश्ट पती के अभिभाशन पर धन्यवाद प्रस्ताफ का पीम मोदी ने मौके पर चौका मारते होई वक्ष पर चुन-चुन कर हमले किये मोदी के तरकश में हर वो तीर था जिसकी तयारी उन्होंने पहले कर रखी थी आपको राहूल गांदी का भूकमप वाला बयान तो याद ही होगा पीम ने यूपी चुनाव से ठीक पहले इसका जवाब दिया बात यहीं नहीं रुकी राहूल ने स्कैम को सेवा से जोड़ा तो पीम मोदी ने फिर कॉंग्रिस पर सवाल खड़े कर दिये सर्विस गरीब लोगों के लिए सी का मतलब करिज, बहादुरी, सच्चाई बोलने की ए का मतलब अबिलिटी, वाइदे पूरे करने की शम्ता और एम का मतलब मॉडस्टी, इस बात को मानना कि सब में कुछ ना कुछ कमी होती है आखिर भुकम्प आही गया मैं सोच रहा था कि भुकम्प आया कैसे कि धमकी तो बहुत पहले सुनी थी कोई तो कारण होगा कि धर्ती मा इतनी रूट गई होगी जब कोई स्केम में भी सेवा का भाव देखता है स्केम में भी नम्रता का भाव देखता है तो सिरफ मा नहीं धर्ती मा भी दुख्य हो जाती है और तब जा करके भुकम पाता है प्यम के निशाने पर सिर्फ राहूल गांदी नहीं थी पक्ष के नेता मलेका अर्जुन खडगे ने कुछ दिन पहले कहा था कि सरकार ने नोट बंदी में कुट्ते के दर्थ को भी नहीं समझा यम मुदी ने इसका भी जबाद दिया है मुदी पूरी ले में थे और लग रहा था कि पीम पूरी तयारी करके आये थे नोट बंदी को लेकर पीम ने अपनी सरकार का बचाव किया वहीं लोक दंत्र को लेकर भी कॉंग्रिस पर निशान असाधा अब सवाल ये है कि क्या यूपी में परिवारवाद वर्सिस गरीब का बेटा की चुनावी लडाई हो रही है क्या यूपी में अखलेश राहूल का साथ सुविधा का समाजवाद है या फिर संसद में क्या पीम ने चुनावी भाशन दिया इनी मुद्दों पर सबसे बड़े इनालिसिस के लिए सीधे चलते हैं जी बिसन स्टूडियो में नमस्कार मैं हूँ गौरव अग्रुवाल क्या प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने आज संसद में चुनावी भाशन दिया क्योंकि पीम ने विपक्ष के हर वार का जवाब दिया पीम के भाशन से लग रहा था कि उनका फोकस चुनाव भी है लेकिन सवाल ये भी है कि क्या राहूल गांधी बीजेपी को मौका देते हैं क्या इसक्याम वाला बयान राहूल गांधी के खिलाफ गया पीम के भाशन का क्या असर होगा चुनावों पर इसी मुद्धे पर आज यही है हमारी बिग स्टोरी बिग डिबेट पीम मुदी का पलटवार और इस मुद्धे पर बात करने के लिए मिरसाथ एक खास पैनल है हम आपको उन से रूबरू करवाते हैं मिरसाथ डॉक्टर विजे सोनकर शास्त्री है बीजेपी के प्रवक्ता आलोग शर्मा है कॉंग्रेस के प्रवक्ता क्योंकि कई न कई निशाने पर सबसे ज़्यादा आप और आपकी पार्टी रही है आलोग शर्मा प्रदान मंत्री ने उस भूकम की भी याद दिलाई जो राहूल गांदी ने कहा था कि मेरे जब बोलूँगा तो भूकम पा जाएगा और कही न कहीं निशाने पर कॉंग्रेस पार्टी की सारी नीतियों को भी कटगरे में खड़ा कर दिया जो आज तक आपकी सरकारों ने इस देश के लिए बनाई है तो क्या माने कि कही ना कहीं कॉंग्रेस पर एक करारा वार आज किया है प्रधान मंत्री नहीं या पलट वार बड़ा भारी पड़ा है कॉंग्रेस पर? देखे मैं समस्ता हूँ गौरव जी हिंदुस्तान के आजाद इतिहास में जबसे प्रधान मंत्री तमाम प्रधान मंत्रियों ने भाशन दिये हैं संसद के अंडर बजट के उपर अगर आज तक के इतिहास में सबसे घटिया कोई भाशन रहा होगा तो वो आज का भाशन रहा होका जिसमें एक देश का प्रधान मंत्री केवल और केवल एंकार अपने मूँ से निकाल रहा है आप देखे किस तरह से भूकंप के उपर भी आप जिन लोगों के मकान गिर गए उनके उपर आप चुटकी ले रहे उनके उपर देश का प्रधान मंत्री मजाग बना रहा है क्या आप संसत की गरिमा को गिराने का काम नहीं कर रहे हैं जो डेड़ सो लोग मर गए नोट बंदी के दौरान आप उनका भी मजाग उड़ा रहे हैं आप में जानना चाहता हूं को नोट बंदी के उपर आपने कौन कौन से लक्ष हासिल कियें और अगर नोट बंदी इतना अच्छा कदम था तो आपने उसको बार बाल गोल पोस्ट को क्यों चेंज किया आज बताईए कितने ऐसे काले धन पीले धन वालों को जेल में पहुँचा दिया आपने आपने कहा था पचास दिन मुझे दीजिए लेकिन आपका एकनॉमिक सर्वे कहता है कि दो करोड रोजगारों के बदले लेबर ब्यूरो का जो रिकॉर्ड आता है कि वन पॉइंट थी सेवन लैक केवल जॉब्स आएं है देश का प्रधान मंतरी संसद का मजाग बना रहा है तालिया पिटवाने के लिए केवल हो गरीबों का मजाग उड़ा रहा है पूरे बजट के अंदर मिनिमम सुपोर्ट प्राइस का शब तक नहीं है रेलवे बजट के अंदर आपको एक पहरागराफ लिखने का टाइम नहीं मिला आप बताएए कितना रेलवे को घाटा हुआ है प्रधान मंतरी जी ने कोई जवाब लिए अलोग शल्मा, मिरे पास पूरी फेरीस थे, किनोंने किस-किस आखड़े की जिकर खिया, उनोंने मंदेगा का खिया, लेडी बल्प का खिया, उंहोंने आपकी हिजिणायों का खिया, बेनामी संपति कानून का इस पर भी आ रहा हूँ. नहीं, बातो影片 के लिए, मैं उस पर भी आ रहा हूँ मैं उस पर भी आ रहा हूँ गौराव जी मुझे केवल यह बता है यह प्रधान मंत्री जी जो इसी पार्लेमेंट के पटल पर कहते थे कि मनरेगा कॉंग्रेस की ऐसा फलता का जीता जागता समारक है आज उसी समारक के उपर आप खड़े होकर कमल का फूल लहरा ना चाहते हैं ऐसा संभव नहीं है आप कहते हैं बजट बढ़ा दिया अरे नोट बंदी की वज़े से तीन करोड लोग बेरुजगार होगा इसलिए मनरेगा में रेजिस्टेशन बढ़ गया किसान जो अपना भीज भी समय पर नहीं ला पाया जिस तरह से किसानों की हालत हुई धान की फसल मंडी में पड़ी रह गई मोदी जी कहते हैं गरीबों का हग गरीबों को दिलाओंगा हमें सतर साल लगे जीरो से पांच रुपे प्लेटफॉर्म टिकट करने के लिए इनको पांच से दस करने में सतर दिन नहीं लगे मैं इनसे पूछना चाहता हूँ आप मुझे केवल ये बता दीजे के रोजगार कहा है केवल ये बता दीजे के इंडुस्तान के त्यास में कोई ये ऐसा भजट आया है जिसमें किसान के मिनिमम सुपोर्ट प्राइस शड़ की भी आवेले नहीं आखलों की बात की है आलोग शर्मा आपने आखलों की बात की है एक एक फैक फैक एक फैक आज और रखा गया संसद में और संसद में रखा गया प्रदानमंतरी की तरफ से रखा गया इसलिए आप उस पर जवाब दें दॉक्टर शास्त्री एक मिट में आ रहा हूँ दॉक्टर शास्त्री रूखिए नहीं सुनिये अलोग शर्मा पहले माइक तो बंद करिये आलोक शर्मा सुनिये, आलोक शर्मा कॉंग्रेस ने बेनामी संपत्ती कानून बनाया, ये खुद आज पीम ने कहा, 1988 में, लेकिन 26 साल तक आप नोटिफाई नहीं कर पाए, ये भी एक फैक्ट रखा अनूने, इस पर अपना रियाक्शन ज़रूर दे, फिर डॉक्टर शास्त ये आप पे आ रहा हो, उत्तर देना चाहूंगा, मैं इस पर उत्तर देना चाहूंगा, 1988 में एक कानून आया, लेकिन 1989 के बाद से, कॉंग्रेस की, अरे सर, सुनिये ना, आप सुनने नहीं चाहते हैं, लोगों को गलत तथ देकर, ये देश का प्रधान मंत्री, पूरे मैं पूछना चाहता हूं, नवासी के बाद, कॉंग्रेस की, अल्कमत की सरकार रही, सुनिये जरा, एक मिनट सौनकर शास्त्री जी शांत रही है आप, उसके बाद, छे साल, अटल बिहार रिवाज सरी जी की सरकार रही, उसके बाद, 2011 में यही कानून, सर सुनिये, सर, मैं बताता हूं, बिल्कुल अल्कमत की थी, क्या आपको नहीं पता, क्या, दो सो चार हमारे हाई एस, चलिए ठीक है सर, ओके, ओके, मैं आप दूसरे बना इसका रुख करूंगा, ओके, ओके, अलोग शर्मा, सर, 2011 में, नहीं सर, सर, उत्तर तो दीजे ना, उत्तर देने, गौर रहा हूं, डॉक्टर शास्त्री, विपक्ष का साफ आरो, अब आपी जवाब दीजे, डॉक्टर शास्त्री, बडाई, आपके, आपके, अब बोलने की मसीन को चुप तो कराईए, तुनिए, डॉक्टर शास्त्री, अब आप बोलिए, सर, बजट अभी भाशन पर, प्रध साफ आरोप लगा रही है, कि मुद्दा कुछ और था, और प्रधान मंत्री ने उसको किसी और चीज़ के लिए इस्तिमाल कर लिया। बोलते ही नहीं थे, और जब हमारे प्रधान मंत्री हर मुद्दे पर अपनी बिचार रख रहे हैं, बेवाक टिपड़ी रख रहे हैं, तो इनको गटिया लग रहा है, मतलब वो अगर जनता की भासा बोल रहे हैं, तो आलोग शर्मा को गटिया लग रहा है, मैं तो नहीं सारे निताओं को बोलता ना इनकी पार्टी को मैं इनको बोल रहा हूं क्योंकि ये जबान इन्नों ने बोली है या ये कहें कि इनकी पार्टी ने ये बोला है कि घटिया लगता है देखिए हकीकत तो ये है कि प्रधानमंत्री जी ने एक-एक उन तथ्थों को रखा है जो आपको कॉंग्रेस के सबसे बड़े नेता का ट्वीट पढ़के सुना हूँ उप्दान मत पर गया रहे थे कि जब शरीर स्वस्त होता है तो आपरेशन करते हैं और राहूल गांदी ने ट्वीट करके कहा है नीम हकीम खत्राय जान आप बोली है आप ही को बोल रहा हूं है सार मने आप से पूछा है आप से पूछा है आप से पूछा अगर हम बोल है हमारी जवाब इन आया हमको जबाब भी लोगों को सुन है हम उस तरह कि आउगान नहीं करना हैं तो बड़े पेशन से सुना है सर और सुनने के लिए बुलाया है बुलिया यह कहना चाहते हैं कि जो प्राश्ट किया गया है अगर संसद में प्रदान मंत्री जी ने जो तमाम बाते रखी हैं देश की जनता क्या कह रही जरा इसको तो गरीबों को अगर सम्मान मिल रहा है गरीबों के लिए घो को संसद में तो कौन सी जिना है अब बताई को आप बोल रहे थे मैं कुछ भी बोला था मेक अप इंडिया, स्टाट अप इंडिया, लेट अप इंडिया, अरे योजनाओं के अलावार रहे हैं इतनी योजनाओं चलाने के बाद भी आप रोजगाता बेर लाख का अकड़ा ने चुपाए एक साल में साड़े बाईस लाख सताईस हजार मकान के वल गरीबों को दिया गया है आपके समय में क्या हुआ था, मैं रिपोर्ट दे रहा हूँ अरे कहां से दे दिया, कौन सा मकान दे दिया, जरा बताईए कौन सी योजना के तहद दिया गया देश को, देश ने इसमाल किया है, जिससे ग्यारा हजार करोड का पचत्वा है आपके छे महीने के अंदर आपने पांच लाग तलाब बना है, कौन सा हिंदुस्तान के गाउं में तलाब बना है बताईए जरा, आपकी बाउकलाट है, मैं समझ सकता हूँ आपकी बाउकलाट अपर ये बहुत धुर्भा के पूर्ण है, आप अपने आपके गिराना जाते हैं, तो फिर ओपन डिबेट करते हैं अलोग जी तोड़ा पेशन्स रखे, अलोग जी इतने पेशन्स के साथ आज आज आपने पीयमोगी का पूरा भाशन सुना लोगों को दो बार कि शासनी साथ को सुन लिजए तिर आता हूं आपके पास तीन करोड लोगों को मुद्रा योजना से लाव मिला है तीन करोड लोगों को रोजगार मिला है इन लोगों के समय में देश की हाला क्या थений दे गरीबों के लिए रासन nih बढ़ता था कि तीन करोड रासन कार्ट फर्डी बनाए गए थे जो हमारी सरकार ने पकड़ा है और आज गरीबों को उसका लाव मिल रहा है अगर यह जानना चाहें जल्दी कम्लीड इज़े डॉटर शासी कम्लीड कीजे ताइम खितम हो रहा है कि यह कांग्रेस का जीता जाकता ताबूत है अगर समझना है तो मुझे मेरा जन करना पड़ेगा इसलिए आपने उसका फण बढ़ा दिया है मनेरेगा का पूरा रूप कर लिया है सरा आप तिक बात हो गई मरे अलोक्षा का रुखिये पंपुरी पार्टक कुछ करना चाहते ही रुखिये पंपुरी तैसे ना रहा है तो रुख जाए सर मैं आ रहा हूं आपके पास पंपुरी क्या लगता है जिस तरह से नोट नोट बंदी को लेकर प्रियब ने आज संसद में कहा जिस तरह से आपको लगा कि आज प्रियब ने केवल कॉंग्रेस को इड़े बलकि पूरे विपक्ष को निशाने पर रखा है चुनावों पर इसका असर पड़ेगा और नोट बंदी पर कही ना कहीं सरकार की तरफ से एक स फाइदा हुआ या क्या एक एकॉनमी पर उसका क्या असर हुआ होने वाला है लेकिन हमारे प्रदान मंत्री जी नहीं सुनिये लेकिन उन्होंने उसे एक राजनेतिक स्पीच बना दिया उनके उनके रैली के भाशन में अरे बोलने दीजिए कब से गलत बात इस तरह चुप प्रदान मंत्री की जो पोस्ट होती है उसका कोई डिसिप्लिन होता है लेकिन बिलकुल आज ऐसा लगाई नहीं कि देश का प्रदान मंत्री बोल रहा है क्योंकि पूरी स्पीच में सिर्फ विपक्ष पे हमला किया गया और पूरी माफी के साथ रोकना चाहूंगा आप के रही विपक्ष पे हमला किया गया मेरे पस पूरी स्पीच है और ने कहा कि 21 करोड एलीडी बलब लग चुके हैं इससे 11,000 करोड की बच्चत हुई 22,27,000 घर बनवाए हैं हमने और 10,83,000 घर बनते थे पहले उन्होंने का कि 76,000 गावों में आप्टिकल फाइबर नेटवर्क लगाया है उन्होंने का कि नोट बंदी हमने क्यों किया इसका भी एक रीजन है क्योंकि नोट बंदी जैसे शरीर स्वस्त होता है सब कुछ मेंटेर होता है शुगर बीपी तब हम आपरेशन करते हैं वैसे इतना जादा बेशर्मी से कोई भी फैक्ट ये कोई भी आकड़ा दे देते हैं उस दिन प्रधान मंत्री जी आये मेरट में बोले कि 99 प्रतिशत किसानों के डायरेक्ट खाते में पहुंच चुका है पैसा आज वो किसान एक किसान ढूंड रहा है कि कहा पैसा है सबने अप् फिजूर कुछ भी दो देते हैं किसी पे कोई इंजाम लगा देते हैं आपके पास कोई आपड़ा नहीं दिखाने के अभी आप यहां पे कहरें तीन लाख चालना को नहीं प्रतिशन ये बनता है पंगुडी अभी आपने कहा कि प्धार मंत्री पद्ध की गरिमा को इस तर सबी नेतां की बात कर दिया अगर इस बोलने दीजिए अगर यह दो बाते करते हैं लेकर आप एक रूसरी के सरकार और ने करते हैं सब्सक्राइब और इसलिए प्रधान मंत्री या कोई भी नेता भाजपा का बड़ा नेता जाके नोट बंदी की तारीफ आज नहीं कर रहे हैं क्योंकि आम आदमी को नहीं उत्तर प्रदेश में जाकर मैं बता रही हूं लोगों के पास रिलाज का पैसा नहीं था शादी कराने का पैसा नहीं था पच्छों के स्कूल के पीज़ देवें का पैसा नहीं था उससों लोग मर रहे हैं लेकिंडर सबस्क्राइब मेरें की डॉक्तर स्चास्ट्री मेरें बास्तुरी मेरे बात शुरीएं बड़क्टर शास्त्री मेरे बात शुरीएं आप सब लोग एक साथ बोलते रहेंगे तो मैं चुप बैट जाता हूं वीवर भी चुप बैट जाएगा और वो आपको सुनेगा भी नहीं सर क्योंकि किसी की बात सुनेगा नहीं सर डिबेट एक एक करके होती है मैं आपके पास आऊँगा आपको आपका जवाब दोने का मैं आऊँगा आपके पास लेकिन मुझे दूसरे पैनलिस से जवाब ले लें दिजिए फिर मैं ओपन डिबेट करूगा मैंने बोला कि आपको मैं अपनी आपती जताईए सर लेकिन मैं आपकी तरह नहीं आपती जताऊंगा मेरा अपना तरीका है मेरे अप मेरी अपनी कुछ कहा है उसका असर यूपी चुनाव पर पढ़ने वाला है पंकडी ने जो कहा उसमें पंकडी ने काफी कुछ सच कहा कि नोट बंदी वाकरी अगर हम दोस्त कोई सही बात करते हैं तो आप यह कह देते कि हम इनके साथ हैं तो यह गलत बात है ना अगर अभी मैं बीजे और नोट बंदी कितना काला धना यहीं तो पूछ रहे हैं हम लोग बताइए ना मोदी जी अच्छे दिन कब आएंगे पंद्रा पंदर लाक रुपए इसका जवाब ही तो पूछ रहे हैं अगर आपने वादे किये हैं आपने का है राहूर गांधी तो एक बार के लिए जो फंड आता है कांग्रेस या बीजेपी के पास सबसे ज़्यादा फंड आता है लेकिन किसको घेरा सपागों गेरा या बट्पा को घेरा वही हम लोगों को इससे क्यों नहीं पूछा दिया है कि इनके आखने और बात बीजेश पैसा आता है जो बड़ी तीन कंपनिया है जो इनको चंदा देती हैं तो आपको लगता है कि केवल नोट बंदी एक मुद्दा राया जो ने विपक्ष के लिए का उरों ने जो पुरा देश की बात कई आप बताईए सोचले की बाते करते थे कितने सोचले बनाएं मोदी जी जितने सोचले नी बनाएं उससे गाए त खाते में जाते हैं बताएं के उसकी कर रहे हैं चलिए सर अजय सर यह तो वर इस्टू थी की डिबेट है और यह होगी भी क्योंकि मोदी जी पक्ष में बाकी और बाकी तीरों पार्टिया विपक्ष में लेकिन सर आपको लगता है कि प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी ने ए लेके यह सही बात है कि उत्तर प्रदेश में अभी चुनाओ एक लंबे दौर का चुनाओ है जो 5-6 फेज हैं साथ फेज हैं उसमें जिस तरह से वोटिंग होगी वो हर फेज के बाद चुनाओ का पैटर्न बदल दी सकता है वोटिंग का पैटर्न बदल दी सकता है एक यह है कि नोट बंदी कोई ऐसी चीज नहीं है जो छिपा के की गई थी। नोट बंदी एक ऐसी चीज है जो मुझे रखता है कि भारत के इतिहास में most visible कोई अगर action था तो वो action था। उस पे विपक्ष की अपनी राय है, सरकार की अपनी राय है और प्रदान मंत्री से यह उमीद करना कि वो चुनाओ के दोरान अपने किसी भी platform को छोड़ेंगे और नीतिगत बाते करेंगे और चुनाओी भाषण नहीं होगा तो मुझे रखता है कोई भी politician यह काम नहीं करता है तो उनसे भी मैं उमीद नहीं करता कि वो भी यह काम पर जो किमेंसे विफक्श से चुटकीने की बात कर रहे हैं और नोटबंदी नहीं कि प्रदान मंत्री ने अपने 92 साभा पूरा रिपोर्ट कारड सामने क्या इसको तुनाओ की से जोड़े की ना जोड़े मैं बिल्कु जोड सकते हैं जोडना ही पड़ेगा हम नहीं जोड़ेंगे तो उस पर काम नहीं कर सकते हैं क्योंकि रास्टपदी के अभिभाशन के बाद और बजट पेश हो जाने के बाद अगर संसद में कोई बात हो रही है तो यह ताजा आकड़ों की बात है उस पे हमारे आलोग शर्मा जी भी कुछ अपनी बात रख रहे हैं वो डेवर ब्यूरों की बात बता रहे हैं कि साहब 1,87,000 को जॉब क्रियेट हुए सरकार के पास दूसरे आकड़े हैं वो दूसरे डंग से बात कह रही है तो अगर आप देखेगा तो हर आदमी को अपना प पूर्ण राज्य हैं उनकी अंदेखी करना भी उचित नहीं है लेकिन उत्तर प्रदेश जो एक निर्णाएक भूमिका में रहता है हमेशा लोकसभा चुनाओं में और उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा राज्य है आबादी के हिसाब से बाकी चीज़ों में तो अगर हम इस चुनाओं को देखते हैं तो हर पार्टी कमर कस के इस चुनाओं हो इस चुनाओं की जो सबसे अच्छाई है वो यह है कि इस बार हर पार्टी तयार है और हर आदमी सड़क पे खड़ा आदमी हो कोई सरकारी बाबू हो कोई पॉलिटीशन हो हर आदमी दूसरे आदमी से जानना चाहता है कि साब उत्तरप्रदेश में इस बार क्या हो रहा है तो यह एक रुचक चुनाओ है इंट्रेस्टिंग एड़क्षन है सब तरह के कॉंडिनेशन से और मुझे लगता है कि इसके नतीजे जैसे भी आएंगे वो निर्णायक होंगे और आगानी चुनाओ पर उसका मैं आऊँगा सर इस सवाल पर आऊँगा आँगा आँगा लेकिन बड़ी एक इंटरस्टिंग अभी एक तस्वीर मुझे इस डिबेट में देखने को मिली और वो यह कि कम से कब हम सबने अपने सबसे सीनर पैनलिस्ट का तो रेस्पेक्ट किया और जब वो बोल रहते तो हम में से कोई बीच में नहीं बोला इंक्लूडिंग मी और मुझे बड़े अच्छी चीज़ लगी लेकिन आलोग शर्मा मैं आप लोग ऐस्तरा से तिंमिला रहें नहीं बोल दिया है जिस समय देश के प्रधान मंतरी को बोलना चाहिए वो नहीं बोलते हैं संसद के प्लेटफॉर्म को उत्तरप्रदेश के चुनाव के लिए उप्योग करना चाहेंगे तो मिर्ची भी लगेगी और हम उसका मिर्ची के साथ ही जवाब भी देगे जहां तक बोलने की बात है देश का प्रधान मंत्री अगर संसत के अंदर खड़ा होकर अपने चुनावी भाशन दे तो अवश्चा है कि प्रधान मंत्री से जवाब मंगा जाता है हम पूछना चाहते हैं नोटबंदी का आपका क्या लक्ष था और अगर नोटबंदी आपका इतना बड़ा फैसला था और इतना सक्सेसूर प्रोग्राम था तो आपने एकोनामिक सर्वे में जो सफलताओं की लिस्ट थी उसमें नोटबंदी क्यों नहीं रखा उस पूरे पेज के उपर भी नोटबंदी का नाम नहीं था हम जानना चाहते हैं अगर इतना सफल प्रोग्राम आपने ढ़ाई साल में किया है तो रुपया जो 57 रुपे पे छोड़ा था वो 70 रुपे पे क्यों पहुंँ पहुँँ पहुँँ गया देश का प्रधान मंत्री कोई भी भाषा बोले लेकिन वो प्रधान मंत्री की भाषा तो बोले प्रचार मंत्री की भाषा ना बोले वो दुद्या के दर्द को समझे देश के दर्द को समझे गरीब आदमी के दर्द को समझे भूकंप के दर्द को समझे भूकंप आता है अब अभी भी इलेक्शन मोड में अज़ बूकंप के उपर चर्चा ले रहे हैं दूसरी चीज़ देश के प्रधान मंत्री अगर वहाँ से खड़े होकर पारलेमेंट के पटल से अगर इलेक्शन मोड में बात करेंगे अरे आज बजट है बजट को एक महिना पहले ले आए क्यों? क्योंके फाइदा उठाना चाहते थे आप वो फाइदा नहीं मिला तो आपने दूसरी तरफ उसको रहे हैं नाम रखना था आप कहते हैं एक परिवार ने शहादत दिला दी और एक परिवार ने शहादत से अपने पूरे देश को अज़ाद करा दिया अरे उस परिवार ने तो अज़ाद होने के बाद भी दो दो देश के लिए प्रधान मंत्री नोचावर कर दिये इन संग्हियों ने क्या किया संग्हियों ने निकर पहन का अलोग शल्पा उस परिवार की हर शाधत का सम्मान है लेकिन ऐसा मत कहिए कि केवल उसी परिवार ने इस देश के लिए साहधत दी है इस देश के तमाम परिवारों ने सीमा पर अपने बच्शों को फोई आ है लेकिन उनके नाम पर एक योजना नहीं ये है और उस परिवार के नाम पर साइकलों और हजारों योजना है पहली बार कैबिनेट में लिया है गोल वर्कर जैसे लोगों को भी हमने काक के टिकट पर बठाया है लेकिन प्रधान मंत्री अगर पूरे देश में ये कहे कि मैं ही पहला प्रधान मंत्री हूँ इससे पहले कोई प्रधान मंत्री नहीं हूँ दॉटर शास्त्री जवाब दीजे जवाब लेतें दॉटर शास्त्री आप जवाब दीजे देखिए ये आलोग जी ने जो भी बाते कही हकीकत तो ये है कि पार्लेमेंट में जब ये कहते थे कि प्राइम मिनिस्टर बोले तो प्राइम मिनिस्टर जब गए बोलने के लिए तो उस समय ये लोग भाग खड़े हुए अब आज जब प्राइम मिनिस्टर बोल रहे हैं एक परंपरा के तहत जो बोल रहे हैं और जब उन्होंने आम लोगों की बात कही गरीबों की बात कही शामानी लोगों की बात कही तो इनको मिर्ची लग रहा है और कह भी रहे कि मिर्ची क्यों ना लगे ठीक है देखिए सच्चा ये हैं कि विपक्ष एक समय था जब बड़े-बड़े घोटाले होते थे तो भारती जिनता पार्टी के तम पार्लिमेंट मेंबर चाहते थे कि बजट हो तो भास्टा चाह पर बजट नहीं होगी ये लोग भाग जाते थे और आज जब इतने बड़े स्कैम इतनी बड़ी जो भारती जिनता पार्टी के तरफ से और खास्त वर से हमारी सरकार की तरफ से आर्थिक इस देश की अर्थ बेवसे को सुधारने के लिए बड़ा नीड़े लिया गया, तो उस पर जब सरकार ने चर्चा किया, दीन बर चर्चा चली, जब सरकार के तरफ से उत्तर देने का मौका आया, तो ये लोग भाग खड़े हुए, और पूरा महिना, पूरा सेशन बर भागते रहे, प्रधान मंत्री आये, प्रधान मंत्री भ जंगे आजादी की बात है जंगे आजादी में नहरू परिवार या यह जो बरतमान तथा कठित गांधी परिवार है इसके कितने लोगों ने बलीदान दिया है जरा यह तो पता दें उन्होंने एक और बड़ा आरोप आपके उपर लगा है डॉक्तर शास्त्री और साफ आरो अजीव गांधी ने बलीदान नहीं दिया था kicking रस्स वालों को पता चले कांग्रेस पार्टी के थे क्या और ऑगध उसका यह का guided का नाम उच Girondi करते थे और आप लोग को बोलने का हक नहीं है जिस का अंग्रेज की बात कर रहे हैं आज परदान मंत्री ने यह पानी की वह चिट्थी याद नहीं है आपके आरे से सब्सक्राइब लिडर की अंग्रेज को लिखते थे मुझे जेल से छोड़ दीए जब लाइक की मदद करू लंडन से पढ़ने के बादफ होगे आपके नहीं समझा आएगी जी जख नहीं है कि वो कहते हैं कुटे किसको कुटा बना रहे हैं किस कुटे कि सहाध़द चाहते हैं आपके नेता इस तरह के भाशा ये तो आपके इस प्लीजज़ कर रहा है और प्रवक्ता भी यहाँ पर के ते सरुंदा करwałा हूं आपकी तो आपके लोगसभब में ने किया था उनों ने भी अपने हपने कुटे का एक्जांपल दिया था उसके उपड़र आप नहीं बोले उन्होंने नोट बंदी का इस्तफार करके उपर भुल था उसके उपर आपने प्लाप भीए उस सबहुँ है जंट पर्दान मंत्री कहे कि हम कुटो की परंपरा से रुकिये रुखे- रुखे- रुकिये- रुकिये- पंकुडी पाठक, क्या आपको लगता है कि जिस तरह की बात आज प्रधानमंत्री कही और कहा कि आपके अंदर खोट है, तो क्या वाकई जनता इस बात को आपको लगता है, इससे फर्क पड़ेगा? अगर आज सदसद में सुनते प्रधानमंत्री जी को तो ऐसा नहीं लग रहा था कि देश का सबसे बड़ा नेता, लीडर अव दा हाउस बोल रहे हैं, लेकिन ऐसा लग रहा था कि भाजपा का एक नेता जो अपनी हार समझ चुकाई की हार हो गई है, वो बोल रहे हैं, कोई प अटाशा की हूँ है, और कौन लोग है जो आप पर अत्याचार कर रहे हैं, देखे नेता पर अत्याचार जंता सिर्फ एक तरह से करती है, और वो होता है वोट ना देकर और उन्हें बहार करके सब्ता से, तो ये अत्याचार तो उन पर हो गई, क्योंकि जंता पर जो अत्य अब ही खेह रहे थे कि प्रधान मंतरी जी को कहते थे कि प्रधान मंतरी जी को सदर में बुलाया जाए ये मांग हो लेकिन आज भी जवाब नहीं मिला है आज भी वाइट पर एक सेगे आपके पास या रहा हूँ आप लोगों ने मतलब पूरे विपक्ष ने संसद नहीं चल आपके पता नहीं आपने कौन से उद्योग पती दोस्तों को अपने इस बारे में खबर दी जिसके कहने पर निया गया इसके कितना उसका नुक्सान नहीं करना चाहिए जिन लोगों के घर में बहुते हुए है जिनके जिनका हमीश की प्रश्वाइब था पूग गया अपन कांग्रेस पार्टी के युराज को बठाने के लिए अमंतर दे दिया है ये लोग ये लोग सेने को बात करते हैं जो लोग गढ़बंदे मनाने लगे हैं किसके हार की बात कर रही है उत्तर प्रदेश की जलता समाजवादी पार्टी को जबाब देगी अपने चौकट पर इ एक पत्रकार नौजवान की माँ जब खाने जाती है तो उसकी माँ के साथ बलतकार होता है आप लोगों को कह रहे हैं आप उत्तर प्रदेश में हार की बात करती है हार का तो आपको सामना करना करेगा जब वो दलित बेटियों की इच्चत के साथ फुरा रही है और लोग ज जब आप के लिए उत्तर प्रदेश की जनता इंतजार कर रही है तो हार आपकी हुई है और आप अपने हार से पहले ही नहीं लेगे लोगों के शास्री कि आपने हाथ पकड़ना सुरू कर दिया कि बुरी तरह से आप लब्दी आपने गिना सके जिस तरह से ब्रश्टा चा कितना काला दन लाया कितने लोगों को चेली पार्टी के लोग अपने नाकामयाभी को थी पाने चाहिए दॉक्तर शास्री रुखिये दॉक्तर शास्री रुखिये वो कढ़ने नाकामयाभी को थी जाएए दॉक्तर शास्री के साथ ही नोष्टर शास्री रुखिये ठीके कटबंदन कॉंग्रेंस का है लेकिन आज कई ना कई उस तरफ आप भी खड़ी दिखाई देती है लेकिन रितु सिंग जिस तरब डॉक्टर शास्ती कह रहे हैं मैं उस पर आपका रियक्शन चाहता हूँ वो कह रहे हैं पिछले पांच साल में क्या हाल रहा लाइन ओर्डर का उत्तर प्रदेश में वो कह रहे हैं समाजबादी पार्टी ने क्या विकास किया बहुदन समाजबादी का इस पर क्या कहना है कि क्या वाकई उत्तर प्रदेश में पांच साल में जो कुछ हुआ उसी बेसिस पर और धाई साल में जो केंद सरकार ने क्या उसी बेसिस पर चुनाओ लड़ा जाएगा नहीं बिल्कुल ये बात पक्या है कि जो लॉइन ओर्डर था वो सपासरकार में बिल्कुल खतम हो चुका था इसलिए शायद इनको गड़बंदन की जरुरत पड़ी अगर इन्होंने विकास किया होता तो ये अपने उस पे आते लेकिन सबसे बड़ी बात है जो केंद में बैटे थे भाजपासरकार इन्होंने क्या किया ये बताएंगे इन्होंने जो वादे किये नोट बंदी के बाद या उससे पहले जो लोगों के लिए हमने भष्टाचारो लूट खतम की कहां हम इस ऑस इसे यही तो पूछ रहे हैं जब हम ये बात पूछ तें तो अप कहतें कि हम सारी पार्टिया हैं хотел में बगा दिया पंद्रां पंद्रां बाद बात हैं बोड़ी के तो व्यालत नोट लेके इन्होंने बच्चों कर लोटा इन्होंने गर्की औरतों कर कर आते हैं कि तरह नोड़बंदी के मामले इस तरह लोगों की खिल्ली उड़ा रहे तो इनका भात्वासकी चेरा है कि है किस कर राजनीती करें जो है न हो भी हष्द हो नीचे गिर चुपा कि ये गाएं के नाम पर अपने बारे में सोगते हैं कि हमें सकता में कि पर राणा है दो हो तो बहुत को है कि ऐसे जबाब दे कि क्या मायवती जी ने यह साथना देश जारी किया था कि नहीं कि अद वन इस्टू थी है दॉटर शास्त्री आपको मिनत जादा करनी पूलेगी मुझे मालूम है वन इस तुद्री है आज रुखे इनके लोगों का इनके लोगों का मुकदमा मुद्धिया जाए अब रुख जाएं इसको आपन दो सबको आपनती है कि आप बीच में बहुत देते हैं नहीं व्क्त मिलेगा सर लेकिन आप सब्कों नहीं बोले दें दोसरों आप खुशो चलेगा डॉक्टर शास्त्री आप इतने सीनियर हैं सर इतने सेनियर हैं सर थोड़ा सा पेशन्स रखिए सर नेरे खिलाब बोल रहे हैं सर ग्यारा मार्च तक पेशन्स रखिए उसके बाद सब साफ हो जाएगा कि किसका क्या है किसका क्या रही है सर आपको बुलाया जवाब देने के लिए लेकिन एक मिट रुके सर क्या वाकई बीजेपी वर्सेज ओल जिस तरह से इस डिबेट में दिख रहा है उत्तर प्रदेश का चुनाव भी आपको इसी तरह दिख रहा है ठीक बात है, यह चुनावी माहौल है, चुनावी माहौल में सपा और कॉंग्रस ने हात मिलाया है बसपा एक अलग पार्टि है जिसका अपना एक अलग में वजूद है और वह अपने बलबूते अकेरे चुनाव लड़ रही है तो भाजपा अपने बलबूते चुनाव लड़ रही है, बसपा अपने बलबूते चुनाव लड़ रही है, सपा और कॉंग्रेस ने हात मिलायाया है यही एक combination है, जहां पर ruling party रहती है, center में ruling party है और बीजेपी में जब वो लोकसभा में आई थी तो जिस तरह के नतीजे लेके वो आई थी उसके बाद ये बीजेपी के उपर भारी एक दबाव भी है कि उसको कहीं कहीं अपना परफार्नस दिखाना होगा क्योंकि जितनी सीटें आई थी जितना प्रतिशत मत मिले थे अब उससे वो मत अगर कम होते हैं यदि कम होते हैं तो मैं यह नहीं कहा रहा हूँ लोकसभा का चुनाओ अपने मुद्दों पर होता है लेकिन जनता का मिजाज रोज बदल जाया जनता का मिजाज धाई साल में ब बागिदार हैं जो लोग सभा में थे वही लोग विदान सभा में इस स्ट्रेट्जी में और चुनाओ प्रचार में लगे हुए हैं तो निस्चेत तोर पे यह माना जाएगा कि बीजेपी अकेले यह चुनाओ लड़ रही है और मतलब उसके साथ जो भी पार्टियां हैं व जो चाह रहे हैं कि जो बीजेपी की बढ़त है उस बढ़त को कहीं कहीं काउंटर किया जाए उसको रोका जाए और जो पिछली सरकार थी वह सरकार वापस आ सके इसकी सफा की कोशिस है और बस्ता के पास हमेशा एक लॉइन ओर्डर का बड़ा एक एक एड्वांटेज रहत है तो मुझे रखता है कि बस्ता उसको भी इनकाश करना चाहती है तो मिराज उलाके मैं तो यहीं कहूंगा कि यह चुनाओ एक बहुत ही महत्तपूर्ण चुनाओं है जो उत्तर प्रदेश के भविश्य को भी तै करेगा ठीक है और मैं एक दूसरा सवाल लेकर आऊंगा अ आलोक शर्मा प्रधान मंत्री कहते हैं सर्जिकल स्ट्राइक के मुद्धे पर कि हम हमारे देश की सेनाओं का गुडगान जितना करें उतना कम हैं सर्जिकल स्ट्राइक बहुत बड़ा फैसला था देश का मिजाज देखकर विपक्ष के तेवर बदले राहुल गांधी क्या उत्तरा खंड का अपमान किया अलोक शर्मा इसमें कहीं और भूकम की जहां तक बात है तो यह तो राहुल गांधी ने खुद कहा था कि मैं बोलूंगा तो भूकम पा जाएगा यह जो ट्विट है देखे मैं समझता हूँ के राहुल जी का भूकम कहने का शब्द का अर्थ और भूकम वास्तिकता जो प्लेट टेक्टॉनिक्स तो होता उनका अंतर है उनके ट्विट के दो पार्ट है सबसे पहला पार्ट है उत्तरांचल का जो अपमान है वो भूकम के नाते है कि उत्तरांचल में भूकम पा रहा है आप यहां पर उस भूकम शब्द की खिली उड़ा रहे हैं वो भी क्योंकि कल आया था और उसको आप मेंशन कर रहे हैं कि भूकम तो आही गया अरे मोदी सहाब आप कह रहे हैं कि सैनिको का हम सम्मान करते हैं सर्जिकल कर तलवारें कभी नहीं खीची गई इसलिए कहा राहूल गांदी जी ने कि आप सैनिकों का अपमान मत कीजिए सैनिकों पर राजनी की मत कीजिए हमारी सैना एपॉलिटिकल रही है उसको पॉलिटिक्स में मत गसी किये यह सैना का अपमान हुआ है मैं दो चीज़े पूछना हूँ बैंकों के करमचारियों के घोटाले तो आपने देख लिए अब आप प्रधान मंत्री जी कह रहे हैं पहले तो इंकम टेक्स के अधिकारी कहीं भी पहुंच जाते थे अरे बैंकम टेक्स के नोटिस आने शुरू हो गए हैं उगाई शुरू हो गई यह इंकम टेक्स क के हाथ में उस तरह दे दिया है अब वो किस तरह से क्या करेंगे वो आने वाला समय बताएगा आज आर्बी आई जिसमें दस डारेक्टर्स होते हैं आठ हैं ही नहीं दो हैं दो में से आपने क्या किया एक को बुलाया उससे साइन कराया आदा घंटे में कैबिनेट की अपरू अब उनका जवाब सुन लेते हैं बLYजे केवल ये बताईए कि 73 साइस ugly उत्तर प्रदेष को आपने क्या किया यक उद्योग दिया अपने क्या क्या किया क्या किया गहुं के उपर जो एक्साइज जूटी लगती ति आ ली को भी हटा दिया है प्रिया केवल कॉंग्रेस बी जेपी के खट बंदन के लाव आप उत्र प्रदेश को बटाइए। के लिए काम कर रही है जो चौरा जो देखिए के कारण ही केंद्र में भारती तीन करोड़ लोग बेरुजगार हो गये गरीबों के लिए काम है मिनीमम सुपोर्ट प्राइज का बजट में इसक्रशन नहीं हो यह सरकार काम है लेकिन यह है कि जो केंद्र में चौरासी योजनाय बनी है जो गरीबों के लिए योजनाय बनी है वो उत्तर प्रदेश के ही गरीबों के लगता इन सारी बातों पर उत्तर प्रदेश जनता आपको बोट डालेगी क्योंकि क्योंकि विपक्ष बहुत जाला हमारे साथ है उत्तर प्रदेश में साथ लाक महिलाओं को गैस प्रदेश की जनता जवाब देगी आपको वो चार करोड लोग हमाने लोगों के साथ तयार रहेंगे उत्तर प्रदेश में कैंडर सस्थकरोड हम लोगों के साथ तयार रहेंगे अतर प्रदेश पूरा हम लोगों के साथ है रहेगा और उत्तर प्रदेश अबसे एक सवाल इक से वाल पूछा गया था प्रदेश से बाहर कर दिया जाएगा डॉक्तर शास्री आपसे एक सवाल पूछा गया था कि आप में उस्तर प्रदेश को क्या दिया मेरा सवाल आवे है। पूलिस पहुंचेगे उत्तर प्रदेश को सपा और कॉंग्रेस के गठबंधन के लावा कुछ और दिया है क्योंकि मुझे तो लगता है कि आपकी वज़ा से गठबंधन हुआ है और आलोग शर्मा जिस्तरा से आज आपके उपर एक के बाद एक निशाने कर रहे हैं आप से जादा कई ना कई है समाजवादी पार्टी की मदद आपकी मदद तो करेंगे नहीं समाजवादी पार्टी की मदद कर रहे हैं नहीं देखिए ऐसी बात नहीं है वो तो समाजवादी पार्टी से गठ जोड़ किये हैं तो गठ जोड़ किये तो गठ जोड़ आपको लगता प्रद्वी जब्सक्राइब भी विजेपी तो गई यूपी में पचास सी चारा गाहते हैं विजेपी गई बॉटर शाज्री बाविश्वारी सुन लिजे बीजेपी गई पच्छी तरह एसे जान देखाए अलोग शर्मा ने बाविश्वारी कर देखाए बीजेपी मुक्ष हो रहा है देख भीजेपी कॉंग्रेश इत हो रही है कि तमाम पार्टियों का जो रिजेक्टेड मान है विजेक्टी में पूपादिया जी से एक फाइनल कमेट लेना चाहता हूँ सर क्या आपको लगता है कि जिस तरह से ये पूरा घटबंदन हुआ है वाकरी बीजेपी के लिए कि टक्कर जादा हो गई है या बीएसपी को भी आप मानते हैं इस वज़ए से दिक्कत हो रही है ये बराबरी की आजमाईश है ये अच्छी बात है लोग तंतर के लिए ये बड़ी अच्छी चीज़ है कि कोई आज की तारीक में ये गेस करने का जोकिम नहीं उठा रहा है कि कौन जीतेगा और कौन हार रहा है ये बहुत अच्छी शुरुआत है मैं ये मानता हूं कि लोग तंतर में इस तरह की सिच्वेशन बनी रहनी चाहिए बजाए इसके कि एक तरफा सिच्वेशन बनी रहे जिसमें कि ये पता रहे कि कौन आ रहा है लेकिन उसकी बात पांच साल तक ना पता रहे कि कौन तो पाँच साल तक उसका पता भी रहे हैं अगरी सवाल ठीक है आपके साफ से बहुत अच्छी तस्वीर है लेकिन आज जिस तरह से प्रदानमंत्री ने विपक्ष पर हमला बोला आपको लगता है कि इसका भी असर पड़ेगा बड़े बड़े बड़ेगा बड़ेगा बिल् अपना परचार करने का एक स्टाइल है और उस स्टाइल ने इस मौपके को बहुत शुक्रिया हो के सर ओके आप सभी लोगों का बहुत शुक्रिया हमार साथ जूडने के लिए बिग स्टोरी बिग डिवेट में आज हम बात कर रहे थे पिया मोधी के पलटवार की लेकिन ब एक गत्रे इस बहुत से जो सकतर।